हर घर हसीन होता है अगर वो घर अपना होता है। किराए के घर में रहते हैं तो अभी तक क्यों फंसे हैं? आपका अपना घर हो सकता है, आपको कुछ करना होगा। क्या करना होगा, कैसे करना होगा, वो जानिए। आज आपको वो उपाय बताऊंगी जिससे आपको आपका अपना घर मिलेगा, आप अपने घर के मालिक बनेंगे। साथ ही आपको प्रॉपर्टी बढ़ाने के उपाय भी बताऊंगी। आपकी संपत्ति बढ़ेगी, लाभ होगा और आपको घर को कैसे आपको सजाना है ये भी बताऊंगी। आप किराए के घर में रहते हैं, बोर हो गए हैं तो चलिए कुछ उपाय कीजिए। अपना घर बनाइए, अपने परिवार के साथ रहिए। मेरे लिए इससे ज़्यादा खुशी की और कौन सी बात हो सकती है। आपको क्या उपाय करने हैं वो जानिए। मंगलवार के दिन सफ़ेद गाय और बछड़े को मसूर की दाल और गुड़ ज़रूर खिलाएं। घोड़े को चने की गीली जो भिगोई हुई दाल होती है वो खिलाएं और कौवे को दूध में भीगी रोटी डालें। तोतों को सात तरीके की धान यानी कि अनाज डालें। घर के पूजा स्थल में एक मिट्टी का छोटा सा घर लाकर रखें और रविवार को उसमें सरसों के तेल का दीपक जलाएं। जब दीपक जल जाए और उसमें सब बुझ जाए तो फिर उसमें कपूर जलाएं। ये जो मिट्टी का घर है जहाँ पर हमने दिया जलाया है, इस मिट्टी के घर को आपको अपने हाथों से सजाना होगा। आपको हर शुक्रवार को किसी ज़रूरतमंद को खाना खिलाना है, वो भी नियम से। जब भी संडे आए तो गाय को गुड़ ज़रूर खिलाइए। मैं आपको एक और मंत्र बता रही हूँ। रोज़ सुबह नहाने के बाद आपको इस मंत्र का 51 टाइम्स जाप करना है। मंत्र नोट कीजिए। ओम पद्मावती पद्मकुशी व्रज वज्रापुषी प्रतिभवंती भवंती। इस उपाय को नियमित करने से आपका अपना घर बनने का सपना जरूर पूरा होगा। एक और उपाय बता रही हूँ, लेकिन इसे नवरात्र की अष्टमी पर कीजिएगा। जब भी अगले वर्ष नवरात्र आए, अप्रैल में आएंगे, आपको ये उपाय करना है। नवरात्र की अष्टमी तिथि को सुबह जल्दी उठ जाएं, अपने घर के आसपास के कुएं का जल या बोरिंग का जल कहीं से भी, या गंगा जल जो भी आपको इजीली मिल जाए, इस जल को अपने हाथ में लें और जल से अपने ऊपर छींटे मारें। इसके बाद पूजा घर में जाइए, चौकी पर माँ दुर्गा की मूर्ति स्थापित कर दें, अपना मुख ईस्ट डायरेक्शन की ओर, अपना चेहरा ईस्ट की ओर रखें और माँ दुर्गा के सामने पाँच ग्राम के सिक्के रखें चांदी के। इसके बाद सिक्के पर रौली से टीका कीजिए, लाल चंदन का फूल चढ़ाइए और इसके बाद माँ के सामने आपको प्रार्थना करनी है अपने नए घर को बनवाने के लिए। सच्चे मन से प्रार्थना कीजिए। जब माँ की मूर्ति के सामने सब सिक्के उठा लें और इन्हें एक लाल कपड़े में बांध कर रखें। इसे अपनी अलमारी में रखें, जहाँ पैसे रखते हैं वहाँ रखें। आपको जल्दी ही इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आप अपना घर बनाना चाहते हैं तो आपको कुछ उपाय करने हैं, कौन से हैं वो जान लीजिए।
एक लाल कपड़े में छह चुटकी कुमकुम लें, छह लौंग लें, नौ बिंदियां लें, नौ मुट्ठी साफ मिट्टी लें और छह कौड़ियां लें। इन सभी को एक लाल रंग के कपड़े में लपेट लें। इसके बाद मन में अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए बोलें। इस कपड़े को सभी चीज़ों को ज़रूरतमंद को दान कर दें। ऐसा कई बार होता है कि आपको कोई जगह पसंद आ जाए लेकिन जगह खरीदने के लिए लोन नहीं मिल रहा हो, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको एक उपाय करना है। अगर लोन नहीं मिल रहा है, अपने घर को बनाने के लिए एक मिट्टी की कोरी हांडी लें। इस हांडी में दूध, दही, घी, शक्कर, मिश्री, कपूर और शहद डाल दें। हांडी को अपने सामने रखें। सामने बैठकर दुर्गा निवारण के मंत्रों का जाप करें। इसके बाद हांडी को किसी नदी या तालाब के पास ले जाएं और इसे ज़मीन में दबा दें। इस उपाय को करने से भी दुर्गा माँ की कृपा आपको प्राप्त होगी और आपको जल्दी ही अपनी मनचाही जगह पर घर बनाने का मौका मिल जाएगा। रोज सुबह नहाकर गणेश जी को एक लाल फूल ज़रूर चढ़ाएं और 21 दिन तक मंदिर या घर पर गणेश जी की समस्या के निवारण के लिए प्रार्थना करें। पांच मंगलवार तक लगातार किसी गणेश जी के मंदिर में जाएं और गणेश जी को गेहूं और गुड़ अर्पित करें। श्री गणेश जी की कृपा से जल्दी ही आपका अपना घर होगा। नीम की लकड़ी के एक छोटा सा घर बनाएं और इस घर को अच्छी तरह से सजाकर किसी मंदिर में लेकर जाकर दान कर दें। इससे आपको अपना घर मिलने के रास्ते खुलेंगे।